नमस्कार तोस्तो मेरा नाम है आयूश बैनर जी आप देख रहे हैं R&D Tech और स्वागत करते हूँ आपका इस फ्रेशने एपिसोड में जसमें आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ और अन्बॉक्स करने वाला हूँ बोया के BY-M1 माइक्रोफोन को तो ज्यादा वक्त नहीं मैं अन्बॉक्स करने का तो अगर आप इसको अफ्लाइन मार्केट से खरीदेंगे जैसा कि मैं आपको सेजेस्ट करूंगा करना मैंने इसको खरीदा चानी चौक के कुछा चौदरी मार्केट से जहां पर यह मुझे तक्रीबन तक्रीबन 800 रुपे के अंदर अंदर यह मेरे को मिल गया था अब फीचर्स के अगर बात करें जो बॉक्स पर लिखी हुई है तो यहां पर कहता है कि यह क्लिपाउन तरेके का माइक्रोफोन है जो कि स्मार्टफोन, DSLR, Camcorders, PCs और Audio Recorders के साथ इसमें Omnidirectional का Condenser microphone लगाया हुआ है और काफी High Quality है तो Sides में आपको अगर देखे तो बस Branding देखने को मिल जाती है और कहां कहां आप यूज कर सकते हैं यह बताया गया है इस microphone को तो चलिए इसको खोल के देखते हैं कि इसके अंदर आपको क्या मिलता है खोलन के बाद जो सबसे पहली चीज आपको देखने को मिलती है वो मिलती है कि एक Carry Pouch यह Carry Pouch भी Branded है इसके उपर Boya का नाम लिखा हुआ है तो इसी के अंदर actual microphone और accessories आती हैं इसको अभी थोड़ा side में रखते हैं और देखते हैं अंदर आपको क्या देखने को मिलता है अं क्या safety informations है और कहां कहां इसको कैसे use कर सकते हैं तो इनको side में रखते हैं और खोलते हैं सारे इस pouch को और देखते हैं अंदर क्या मिलता है अपको तो सबसे पहले आपको accessory kit मिलती है यह एक चोटी सी pouch है again एक चोड़ा सा पाउच है जिसमें आपको देखने को मिल जाती है तीन काफी अच्छा receiving करेगा microphone फिर एंड उसके साथ आपको मिलता है quarter inch का adapter जो कि आप attach करके किसी बड़े audio port पे लगा सकते है रेस्ट आपको जो देखने को मिलता है वो microphone मिलता है तो microphone का जो सबसे जादा बड़ा खासियत रखा गया है इस microphone का खासकर वो यह है कि यह एक काफी ल इसके साथ आपको एक cable tie का option मिलता है मैंने अभी तक इसको open करने का open करने का नहीं सोचा है क्योंकि अगर एक बार open कर दिया तो यह बहुत ज्यादा clumsy हो जाएगा तो इसके साथ आपको एक मिलता है बीच में full metal body का एक switch आप कह सकते है एक तरीके का जहां पर आप switch कर सकते है modes को जहां पर अगर आप on करते हैं तो यह आपके cameras पे use हो सकते है और अगर आप off रखते हैं तो इसको आप use कर सकते है अपने smart phones के साथ जी हा दोस्तों यह आपके smart phones पे भी compatible है जिसमें 3.5 jack हो उसमें अगर इस microphone की बात करते हूं यहां पर आपको swivel करके आपर देखने को मिल जाएगा एक LR44 battery जिसको आप replace कर सकते हैं अगर यह खतम हो जाए और इसकी backup जो रखी गई है वो approximately आपको साल भर का backup दे देगी depending upon the use अगर आप heavy user है तो शायद time deplete हो सकता है अगर मैं अपने initial impressions शेयर करूँ इस microphone के साथ तो यह काफी अच्छा microphone रहा है फिलहाल मैंने तीन चार वीडियोज अपने शूट कर ली हैं और मुझे उन पर कोई audio edit करने की जादा खास जरूरत नहीं पड़ी क्योंकि जो audio record किया था इस microphone ने वो काफी clear था और background noise को काफी करके जो microphone का पूरा setup है sound card के साथ मेरे laptop पे तो audio sync करना एक सबसे बड़ी problem रह जाती है या फिर जब audio out of sync जाने का एक डर बना रहता है बट इस microphone के साथ में directly अपने DSLR पे connect कर सकता हूँ और record कर सकता हूँ अपने DSLR में जो फिलाल आप आवास सुन रहा है वो आरही है जिसमे कि मैंने directly ये पूरे hub के साथ connect कर रहा है और मेरे laptop पे recording हो रही है जो मैं audio post production में sync करूँ गा so mind कीजेगा ये directly audio camera पे नहीं जा रही ये मेरे को post production में sync करना पड़ेगा अब जो आप audio सुन रहे है वो आ रही है मेरे Canon के 700D से जो internal microphones है उसमें से तो आपको सुनके difference पता चल रहा होगा कि इस microphone और camera के microphone में कितना difference आ रहा होगा तो अब जो आप आवास सुन रहे होंगे वो आ रही है इस बोया के BY M1 caller microphone से जो कि मैंने हाँ पर अपनी caller पे पहन लिया है तो आप खुद ही judge कर सकते हैं कि audio quality एक dedicated microphone इतने बड़े setup के साथ एक camera के microphone और एक caller mic के microphone के साथ कैसा आ रहा है मैं अगर अपने initial impressions की बात करूँ इस microphone के बारे में तो मेरे को काफी अच्छा performance डिलिवर कर रहा है फिलहाल ये microphone और मेरे को काफी अच्छा solution लगा मेरे DSLR के साथ mount करके इस microphone को तो क्योंकि मुझे audio edit करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है और मुझे उतना knowledge भी नहीं है audio को edit करने का तो एक beginner level के लिए ये काफी अच्छा solution है और अगर आपको कोई सस्ता सा microphone चाहिए अपने YouTube channel के लिए आप अगर स्टार्ट कर रहे हैं जो कि आपके smartphone से भी connect ह जाए अगर आपके पास कोई dedicated camera है तो उससे भी connect हो जाए तो ये काफी अच्छा solution रहेगा ये काफी अच्छा solution रह सकता है आपके लिए so that आप use कर सकते हैं इसको और produce कर सकते है अपना content so this video के लिए फिलाल इतना ही अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा और मैं नीचे best buy links provide कर दूँगा अगर आपको online खरीदा है तो but I would suggest के offline markets में जाए अगर आप Delhi में रहते हैं तो जरूर से कुछ चाओधरी market जाए वहाँ पर आप explore करेंगे तो काफी reasonable rate में आपको ये मिल सकता है तो मेरे हसाब से ये वाला microphone एक thumbs up जाता है मेरी तरफ से जो आप खरीद सकत हैं तो ये था मेरा initial impression इस BOYA के BY-M1 microphone के लिए तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा जरूर से लाइक कीजेगा और आपको अच्छा नहीं लगा तो आपको पता है कि आपको इस वीडियो के साथ क्या करना है जरूर से शेयर कीजेगा अपने दोस्तों के साथ और बत notifications को enable कर दीजिगा ताकि आपको पता चलते रहे मैं अपने अगली वीडियो कब लेकर आता हूं तो फिलाल इस वीडियो के लिए इतना ही मिलता हूं आपसे मैं अपने अगले वीडियो में तब तक के लिए बाबाए